Sitapur health care centre में अनियमितता पाली पाई गई, जहां पर एक और सीतापुर में जहां प्रदेश सरकार बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं देने के लिए जुटी है, वहीं Sitapur हेल्थ केयर सेंटर में अनियमितताएं सामने आई है। आरोप है कि यहां प्रसिद्ध डॉक्टरों के नाम मरीजों का रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, लेकिन इलाज झोला छाप डॉक्टरों से करवाया जाता है। शिकायत पर स्वास्थ्य विभाग की टीम मौके पर पहुंची तो इस दौरान निरीक्षण में भारी अनियमितताएं पाई गई। स्वास्थ्य विभाग ने बताया कि यहां जिन सर्जन ने मरीज का इलाज किया, उन सर्जन के बारे में कोई जानकारी नहीं लिखी है। दस्तावेज में सर्जन के सिग्नेचर तक नहीं मिले। फिलहाल विभाग ने हॉस्पिटल प्रबंधकों को नोटिस जारी किया है, लेकिन सवाल अभी भी बना हुआ है कि जान से खिलवाड़ करने वाले ऐसे अस्पतालों पर सख्त कार्रवाई कब होगी। Sitapur हेल्थ केयर सेंटर में अनियमितता। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता सीतापुर से नेमिष शुक्ल फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। नेमिष, सीतापुर के हेल्थ केयर सेंटर में अनियमितता पाई जा रही है। यहाँ पर सामने आ रहा है कि झोला छाप जो डॉक्टर है वहाँ पे इलाज करते दिखाई दे रहे हैं। क्या कुछ तमाम जानकारी है और इस मामले में क्या कुछ एक्शन लिया गया है?
मैं आपको बता दूं कि बटसगंज स्थित Sitapur health care centre doctor Prateek Mishra द्वारा संचालित है, जो बड़े बड़े डॉक्टर डिग्री धारक डॉक्टरों का दिखा करके रजिस्ट्रेशन तो करवा लिया जाता है, लेकिन वहां पर जो है जो मेजर ऑपरेशन है, प्रसूताओं का जो है एबार्शन है, डी एन सी है, वो जो है झोला छाप डॉक्टरों से कराया जाता है, जिसका आकस्मिक निरीक्षण स्वास्थ्य विभाग की टीम ने किया और उसकी पुष्टि भी की।
जी जी
और डॉक्टर नयन गिरी ए सी एम ओ का कहना है, स्पष्ट तौर पर कहना है कि जो है वहां पर जो ऑपरेटेड केसेज हैं, जो वहां पे सर्जरी केसेज हैं या प्रसूताओं के केसेज हैं, उनको देखा गया और जब प्रबंधकों से प्रबंधकों से पूछा गया हेल्थ केयर सेंटर और जो है से प्रबंधकों से, तो उन्होंने स्पष्ट तौर पर कुछ भी बताने से इनकार कर दिया कि जो है कौन से डॉक्टर और कौन से सर्जन ने यहाँ पे प्रसूताओं का जो है एबार्शन करवाया या प्रसूताओं का यहाँ पे सर्जरी कराई, जिसका ये एक बड़ा सवाल बना हुआ है, जिसमें जो है झोला छाप डॉक्टरों ने एक मौत का व्यापार जो है रजिस्टर्ड जो है हॉस्पिटल में करना चालू कर दिया है।
जी
ये एक प्रश्न चिन्ह लगाता है स्वास्थ्य विभाग की कारगुजारी पर।
जी बिल्कुल।
अब देखना यह है कि ये स्वास्थ्य विभाग इन सब जो है अनियमितताओं को पा करके क्या बड़ी कार्रवाई करता है या इसको इसी प्रकार दबा देता है।
जी, आ, मामला जब संज्ञान में आया तो क्या कुछ कोई एक्शन नहीं लिया गया? और अगर बात करें इस चिकित्सालय की तो इतिहास अगर इसका खंगाले तो वहां पर ऐसा कुछ हुआ है कि झोला छाप डॉक्टरों के द्वारा इलाज करने के दौरान आ, कुछ अनहोनी हो गई हो या फिर कोई केस बिगड़ा हो?
मैं आपको बता दूं कि ए सी एम ओ डॉक्टर नयनगिरी का स्पष्ट तौर पर कहना है कि जब हमने वहां पर आकस्मिक निरीक्षण किया तो उसमें काफी कुछ अनियमितताएं पाई गई और ये भी जानकारी हुई कि जो है महीने में और सप्ताह में कई मौतें हुई, जिसका जो है स्वास्थ्य नगर शिक्षा को एक उन्होंने लेटर जारी किया है और उनसे जानकारी की गई है कि इतनी मौतें हुई, आखिर उसका जो है आंकड़ा क्यों हम लोगों को उपलब्ध नहीं कराया गया। उसके अलावा प्रबंधक को नोटिस जारी कर दी गई है और उन और उसके बाद में जो वहाँ पे ऑपरेटेड सर्जन है, जिन सर्जनों को वो नहीं बता पाए हैं और जिनको वो जिनके वहाँ पे जो रजिस्टर रजिस्टर और जो है सिग्नेचर भी नहीं पाए गए हैं और उसको रजिस्टर और उसके जो है डॉक्यूमेंट्स खंगालने पर उनके सिग्नेचर न मिले हैं और ना ही जो है किसी प्रकार से कोई वो साक्ष्य जो बता पाए हैं, न सर्जनों को बता पाए हैं, इसलिए उन लोगों को भी नोटिस जारी करने के कर दी गई है और जब जवाब आएगा उस पर तत्काल सख्त से सख्त कार्रवाई करने के बात जो है ए सी एम ओ डॉक्टर नयनगिरी ने कही है।
जी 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 नेमिश, बहुत बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारी देने के लिए।